हेलो डियर स्टूडेंट्स, एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। उम्मीद आप सब ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे। दोस्तों आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है अगर आप CHS entrance exam की तैयारी कर रहे हो class 9th के लिए। दोस्तों इस वीडियो में मैं आपके लिए hindi के मोस्ट इंपॉर्टेंट 35 क्वेश्चन लेकर आया हूं और अगर आप दोस्तों 35 में से कम से कम 30 क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब दे देते हो तो आप आसानी से CHS entrance exam को दोस्तों क्लियर कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं और लास्ट में दोस्तों अपना स्कोर भी जरूर बताना कि आपको जो 35 में से कितने क्वेश्चन आपके सही थे। पहला क्वेश्चन दोस्तों ये रहा आपकी स्क्रीन पर, अंतस्थ व्यंजन है। आपको बताना है चार ऑप्शन में से इनमें से कौन से व्यंजन दोस्तों अंतस्थ व्यंजन है। सबसे पहला दोस्तों क ख घ, क ख ध और झ, फिर है दोस्तों स श श और ह, फिर है ण म न और य, फिर है य र ल व। तो इनमें से बताना दोस्तों किस ऑप्शन में जो चारों व्यंजन लिखे हुए हैं वो अंतस्थ व्यंजन है। दोस्तों मैंने एक वीडियो बनाई थी आपके लिए जिसमें दोस्तों मैंने वर्णों के बारे में बताया था, वर्ण विचार व वर्तनी विवेक, स्वर व्यंजन सबके बारे में आपको बताया था। तो उसमें दोस्तों मैंने आपको बताया था कि उच्चारण के आधार पर व्यंजन तीन प्रकार के होते हैं। एक तो दोस्तों मैंने आपको बताया था स्पर्श व्यंजन। कौन से व्यंजन बताया था दोस्तों? स्पर्श। स्पर्श के बाद दोस्तों मैंने आपको बताया था दूसरा अंतस्थ व्यंजन, दूसरा बताया था दोस्तों अंतस्थ, और तीसरा दोस्तों मैंने आपको बताया था ऊष्म व्यंजन। ऊष्म यानी कि गर्मी। तो इनका मतलब क्या था, स्पर्श का मतलब क्या होता है दोस्तों? पहले स्वर और व्यंजन के बारे में आपको पता होना चाहिए। स्वर दोस्तों वे होते हैं जिनका उच्चारण दोस्तों हम स्वतंत्र रूप से कर पाते हैं, और व्यंजन में दोस्तों जब उच्चारण करते हैं तो जीभ है जो हमारी वो मुख के अंदर अलग अलग जगह पे स्पर्श करती है। तो स्पर्श व्यंजन हम किसको कहेंगे दोस्तों? जिन व्यंजनों में देखो स्पर्श तो व्यंजनों में करेगी, लेकिन जो स्पर्श व्यंजन होते हैं ना उनमें जो हमारी जीभ है <clears throat> वो बिल्कुल मतलब कि अलग अलग भागों को छूती है, बिल्कुल हमें टच होती है, फील होता है। जैसे दोस्तों क वर्ग, च वर्ग, ट वर्ग और त और प वर्ग, पांच वर्ग हैं। क ख ग घ, च वाली लाइन, ट और त और प, ये पांचों वर्ग है दोस्तों। 25 यहाँ पे अक्षर बनेंगे। ये हमारे दोस्तों क्या होते हैं? स्पर्श व्यंजन कहलाते हैं। अंतस्थ व्यंजन कौन से होते हैं? अंतस्थ में दोस्तों क्या होता है, जैसे स्वर में तो दोस्तों बिल्कुल स्वतंत्र रूप से जो हवा कह लो ये ध्वनि है उनका उच्चारण हम कर पाते हैं, और स्पर्श में दोस्तों जीभ छूती है अलग अलग स्थानों पे मुंह के। लेकिन अंतस्थ व्यंजन दोस्तों इन दोनों के बीच के होते हैं, यानी कि ना तो जीभ पूरी तरह से छूती है किसी भी मुंह के अंदर किसी भी जगह को, और ना ही दोस्तों ये स्वतंत्र रूप से हम इनका उच्चारण कर पाते हैं। जैसे आप खुद करके देखो अ आ इ ई, इनमें दोस्तों जीभ बिल्कुल भी छुएगी नहीं, स्वतंत्र रूप से इनका उच्चारण हुआ। लेकिन क ख त ट प फ भ, इनमें दोस्तों जीभ है जो अलग अलग भागों में छूती है। लेकिन अंतस्थ व्यंजन के अंदर दोस्तों कौन से आते हैं? य र ल व आते हैं। य र ल व एक बार बोल के देखो, ना तो स्वतंत्र है और ना ही जीभ पूरी तरह से किसी भाग को छूती है। तो दोस्तों चार होते हैं हमारे य र ल व, ये अंतस्थ होते हैं। और इसी के साथ साथ आपको ऊष्म व्यंजन भी बता देता हूँ। ऊष्म व्यंजन दोस्तों ऐसे होते हैं जब हम इनका उच्चारण करते हैं तो हवा है दोस्तों मुंह से रगड़ खा के गर्मी उत्पन्न करती है। जैसे श, जैसे ये रहा दोस्तों श हो गया, है ना, स, ये ह हो गया, ये चारों दोस्तों हमारे क्या है, उष्म व्यंजन है। इनका उच्चारण करते समय आगे हाथ रख के देखने के बाद थोड़ी सी आपको दोस्तों गर्मी महसूस होगी, यानी कि उष्मा बाहर निकलती है इनके उच्चारण के साथ साथ। तो ये उष्म व्यंजन हो गए और अंतस्थ व्यंजन हमारे डी वाले हो जाएंगे, य र ल व। तो इनकी जानकारी दोस्तों आपको होनी चाहिए, तो उस वीडियो को एक बार आप देख लेना, आपको थोड़ा सा समझ में आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों question number second, question number second है दोस्तों, रामायण महाभारत महाकाव्य की भाषा है। अच्छा, जो रामायण है दोस्तों उसकी भाषा बतानी है वो किस भाषा में है, अवधी में, ब्रज में, संस्कृत या फिर बदेली में। दोस्तों आपको पता होगा जो रामायण है, पहली बात तो उसकी रचना किसने की थी, महर्षि वाल्मीकि जी ने उनकी रचना की थी रामायण की, और कौन सी भाषा में दोस्तों, संस्कृत भाषा में की थी। तो ऑप्शन सी आपका सही उत्तर हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों question number three, question number three दोस्तों आपकी एनसीईआरटी बुक से है, हम दीवानों की क्या हस्ती आज यहाँ कल वहाँ चले, ये पंक्तियाँ दोस्तों इसके रचयिता आपको बताने हैं। तो दोस्तों आपको पता होगा एक कविता है दीवानों की हस्ती, उससे दोस्तों इस पंक्ति को लिया गया है और बताना है कि इन चारों में से सुमित्रा नंदन पंत, हरिवंश राय बच्चन, नीरजा माधव, भगवती चरण वर्मा, इनमें से दोस्तों किस कवि की या किस रचयिता की ये कविताएं हैं, कौन इसके रचयिता है, आपको बताना है इन पंक्तियों की। तो दोस्तों आपको पता होगा जो मतलब यहाँ पे दोस्तों भगवती चरण वर्मा है, भगवती चरण वर्मा है, उन्होंने दोस्तों ये कविताएं मतलब ये पंक्तियाँ लिखी हैं। तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों question number four, question number four क्या है, विद्यार्थी में संधि है। विद्यार्थी में कौन सी संधि है, गुण, अयादि, दीर्घ या फिर वृद्धि। विद्यार्थी में कौन सी संधि है दोस्तों, इसकी वीडियो भी मैंने डाली हुई है, संधि के बारे में आपको बहुत ही अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है। अगर आपने वो वीडियो देखी हुई है फिर तो आप बता दोगे विद्यार्थी में कौन सी संधि है, देख के दोस्तों यहाँ पे पता चल जाएगा। दोस्तों अगर आप इसका संधि विच्छेद करोगे तो सबसे पहले आएगा यहाँ पे विद्या, और विद्या प्लस क्या करेंगे दोस्तों, अर्थी, विद्या प्लस अर्थी तभी बनता है विद्यार्थी। तो विद्या के पीछे दोस्तों क्या आया है, आ आया है, किसकी साउंड है, आ की, और अर्थी में आया है दोस्तों अ, छोटा अ। तो बड़ा आ और छोटा अ ये दोनों मिलके दोस्तों किसकी साउंड बनाते हैं, बड़ा आ की, ठीक है ना। तो विद्या प्लस अर्थी विद्यार्थी, यानी बड़े आ गई, और जिसमें बड़ी आ की मात्रा आती है दोस्तों आपको पता है वो कौन सी दीर्घ संधि होती है। कौन सी संधि होती है दोस्तों, दीर्घ संधि। बड़े आ की मात्रा आती है, बड़ी ई की मात्रा आती है, फिर बड़े ऊ की। ये तीन दोस्तों ट्रिक भी बताई थी, बड़ा आ, बड़ी ई और बड़े ऊ की मात्रा अगर बीच में दिख जाए तो वहाँ पे दोस्तों दीर्घ संधि होता है। दीर्घ का मतलब भी बड़ा ही होता है, तो दीर्घ संधि यहाँ पे हो जाएगी। उसके बाद दोस्तों क्वेश्चन नंबर फाइव, अर्थ अलंकार का उदाहरण है। चार ऑप्शन दिए हैं, इनमें से आपको बताना है कौन सा अर्थ अलंकार का उदाहरण है। पहला दोस्तों यमक, फिर उपमा, अनुप्रास और श्लेष अलंकार। तो इन चारों अलंकारों में से कौन सा दोस्तों अर्थ अलंकार का उदाहरण है। दोस्तों अर्थ अलंकार में तीन होते हैं, आपको पता होगा, उपमा हो गया, रूपक हो गया, उत्प्रेक्षा। उपमा, रूपक, उत्प्रेक्षा, जिसमें से यहाँ पे उपमा है। और दोस्तों बात करें शब्द अलंकार की, अनुप्रास, यमक और श्लेष, ये तीनों दोस्तों के हमारे शब्द अलंकार के उदाहरण हैं। तो आपको पता होना चाहिए दोस्तों शब्द अलंकार में कौन कौन से आते हैं, अनुप्रास, यमक और श्लेष। अनुप्रास, यमक और श्लेष ये शब्द अलंकार में।
और अर्थ के आधार पर जिनमें दोस्तों अलंकार होता है, उपमा हो गया, रूपक हो गया, उत्प्रेक्षा, ये दोस्तों अर्थ के आधार पर होते हैं तो अर्थालंकार होते हैं। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा। दोनों आपको याद रखने हो सकता है आपके एग्जाम में शब्द अलंकार आ जाए। उसके बाद बहुत ही ईजी दोस्तों मुहावरा है, अंधे की लाठी, इसका अर्थ आपको बताना है। तो, तो आपको पता ही होगा, अंधे की लाठी छोटी क्लासेस से पढ़ते आते हो, इसका अर्थ होता है दोस्तों एकमात्र सहारा। अंधे की लाठी इसका मतलब होता है एकमात्र सहारा। ऑप्शन बी आपका सही उत्तर हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवन, जिस समास में विभक्ति चिन्हों का लोप कर दिया जाता है वह समास कहला, कहलाता है। दोस्तों समास की भी वीडियो मैंने डाली हुई है, हो सकता है आप लोगों ने देखी भी हो, तो उसमें बहुत अच्छे से समझाया है आपको समास के बारे में। तो उस समास को क्या कहते हैं जिसमें विभक्ति चिन्हों का लोप कर दिया जाता है? अवयवी भाव, तत्पुरुष, बहुव्रीहि, कर्मधारय। तो दोस्तों आपको पता होगा उसको हम क्या बोलते हैं, तत्पुरुष समास बोलते हैं। और तत्पुरुष में भी दोस्तों आपको बहुत सारे टाइप बताए थे, कारक के आधार पर, जैसे कर्म कर, कर्ता वगैरह होते हैं, इनके आधार पर आपको बताया था संप्रदान, अपादान, अलग अलग प्रकार के दोस्तों क्या है तत्पुरुष होते हैं विभक्ति चिन्हों के आधार पर। तो तत्पुरुष आपको यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा। जैसे दोस्तों राजा, राजा का कुमार हो गया, राजकुमार, राजा का कुमार, है ना, हस्त लिखित, हस्त से लिखित, तो ये वाले दोस्तों के हमारे तत्पुरुष के अंदर आते हैं। उसके बाद दोस्तों question number eight, question number eight क्या है दोस्तों, पतितों के देश में इसके उपन्यासकार कौन है? पतितों के देश में इसके उपन्यासकार बताने हैं, भगवती चरण वर्मा, राहुल, रामधारी सिंह दिनकर या फिर राम वृक्ष बेनीपुरी। दोस्तों इसको मैं आपको एक ट्रिक भी बताता हूँ याद करने की। देखो पतितों, पतितों से याद कर लो पपीतों, है ना, पतीतों से क्या याद कर लो पपीतों। तो पपीतो, पपीता क्या है, एक फल है जो कि कहाँ पे लगता है, पेड़ पर, यानी कि वृक्ष पर। पपीते कहाँ पे लगते हैं, वृक्ष पर। तो राम वृक्ष बेनीपुरी, राम वृक्ष से वृक्ष ले लो, पतीतों से बना लो पपीते, है ना, तो वृक्ष पे लगते हैं पपीते। तो राम वृक्ष बेनीपुरी क्या है दोस्तों, इस उपन्यास का, मतलब इस उपन्यास के उपन्यासकार है, कौन से के, पतीतों के देश में। तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। इस प्रकार आप इस, इसको याद रख सकते हो। उसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइन, जिसके समान कोई अन्य नहीं है वाक्य के लिए एक शब्द का प्रयोग किया जा सकता है। तो जिसके समान कोई अन्य नहीं है यानी कि यूनिक है, जिसके समान कोई और नहीं है यानी कि यूनिक चीज़ है। यूनिक को हम दोस्तों हिंदी में क्या बोलते हैं, यूनिक को हम हिंदी में बोलते हैं अद्वितीय। द्वितीय का मतलब होता है डबल, यानी जिसका दूसरा भी रूप पाया जा सकता है, लेकिन जिसके समान कोई है ही नहीं उसको बोलेंगे अद्वितीय, यानी कोई दूसरा उसके समान है ही नहीं। यूनिक उसको क्या बोलेंगे, यूनिक। तो अद्वितीय ऑप्शन सी आपका सही उत्तर हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों question number ten, question number ten है दोस्तों, मेघ का पर्यायवाची नहीं है। चार ऑप्शन आपको दिए हुए हैं, इनमें से कौन सा मेघ का पर्यायवाची नहीं है? जलद दोस्तों मेघ का पर्यायवाची है, मेघ यानी बादल, ठीक है ना। पयोद भी दोस्तों इसका पर्यायवाची है और पयोधी भी दोस्तों मेघ का पर्यायवाची है, लेकिन पयोधर ये दोस्तों मेघ का पर्यायवाची नहीं है, ये स्तन का पर्यायवाची होता है। तो ऑप्शन डी आपका सही उत्तर हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर दोस्तों इलेवन, बहुत ही यहाँ पे दोस्तों इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है, मतलब क्वेश्चन नहीं इंपॉर्टेंट है, जो इसका टाइप है, जिस टाइप से ये क्वेश्चन आया है ये वाला इंपॉर्टेंट है, इससे बहुत क्वेश्चन पूछा जाता है संधि विच्छेद का। तो ये भी दोस्तों आपको करवाया हुआ है। जगन मंडल, इसमें दोस्तों बताना इसका संधि विच्छेद क्या होगा, जगन प्लस मंडल, जगो प्लस मंडल, जगत प्लस मंडल या फिर जगम प्लस मंडल। दोस्तों आपको मैंने एक एक रूल बताया था संधि के अंदर, जो कि दोस्तों व्यंजन संधि में होता है। और वो रूल क्या है, जब भी दोस्तों जैसे यहाँ पे लिखा है जगत प्लस मंडल, ये इसका आंसर होगा। जब भी दोस्तों लास्ट में क्या होता है, क होता है या फिर च होता है, ट होता है, प होता है, ठीक है ना, या फिर त होता है, यानी पहले अक्षर होते हैं जो क वर्ग, च वर्ग, ट, त और प वर्ग के। और उसके बाद जब ये ऐड होते हैं तो उसके आगे जो अक्षर होता है वो या तो न हो या फिर म हो, या तो न हो या फिर म हो। तब दोस्तों क तो किसमें चेंज हो जाता है, पांचवा अक्षर जो भी होगा इसके ग्रुप का, जैसे ये होगा च वाले का इया, ट वाले का अण, प वाले का दोस्तों क्या होता है न होता है, और त वाले का दोस्तों क्या होता है, त वाले का दोस्तों क्या होता है, यहाँ पे आपको पता होगा न, त वाले का न होता है, प वाले का म, यानी कि त ठ, त थ द ध न, तो इसका तो न आएगा और प वाले का लास्ट आएगा म। तो त वाला दोस्तों न में चेंज हो जाता है, प वाला म में, ट वाला अण में, है ना। तो आपको याद करना है। अब यहाँ पे देखो दोस्तों जगत प्लस मंडल, तो ये त है दोस्तों, ये न में चेंज हो जाएगा। तो जगत था दोस्तों, तो जगत का क्या बन गया न, है ना, त का बन गया न, और आगे आ गया दोस्तों मंडल, तो जगत मंडल ऐसे बन जाएगा इसका संधि। और एक और दोस्तों आपको याद रखना है, ठीक है ना, जैसे एक होता है शट, शट के आगे दोस्तों मास लगा दिया, भी इंपॉर्टेंट है। शट के आगे दोस्तों मास लगा दिया, तो ट का आखिरी अक्षर यहाँ पे म है और यहाँ पे ट है, तो ट का आखिरी अक्षर ट ठ ढ ढ ण अण होता है, तो शट का बनेगा क्षण मास, मास में इसको जोड़ेंगे तो ये बन जाएगा क्षण मास, ट का ण बन जाएगा। तो ये दोस्तों आपको पता होना चाहिए, ठीक है ना, तो ये सब चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। ऐसे ही दोस्तों और भी ज़्यादा मतलब एग्जाम्पल मैंने वीडियो में करवाए हुए हैं, तो आप उसको देख सकते हो, वहाँ से आपको सारा क्लियर हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर दोस्तों ट्वेल्व, हथगड़ी समस्त पद का उचित विग्रह क्या है। हथगड़ी का दोस्तों विग्रह बताना है आपको क्या होगा, हाथ की गड़ी, हाथ में गड़ी, हाथ के लिए गड़ी, इनमें से कोई नहीं। तो इजी है दोस्तों, लेकिन थोड़ा कंफ्यूजिंग भी है। हथ घड़ी, घड़ी है कड़ी नहीं है, एक हथ कड़ी भी होता है, ये हथ घड़ी है। तो घड़ी क्या होगा दोस्तों, हाथ के लिए घड़ी, हथ घड़ी का मतलब दोस्तों हाथ के लिए घड़ी। तो ऑप्शन सी वाला दोस्तों आपके यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों क्वेश्चन नंबर थर्टीन, निकम्मा शब्द में कौन सा समास है, यहाँ पे समास बताना है, कौन सा समास है निकम्मा में दोस्तों, कौन सा समास है। तो निकम्मा दोस्तों किससे बना है, अगर यहाँ पे दोस्तों बात करें उपसर्ग की, नी प्लस कम्मा, तो अवयव यहाँ पे यूज हुआ है, ठीक है ना, तो अवयवी भाव हमारे यहाँ पे समास हो जाएगा, जो अवयव से बनते हैं जैसे भरपेट, तो अवयवी भाव समास यहाँ पे हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन ए आपका सही उत्तर हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, विद्या रत्न में कौन सा समास है, इसमें बताना है दोस्तों विद्या रत्न में कौन सा समास है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, समास हो गया और यहाँ पे दोस्तों जो अलंकार हो गए, ठीक है ना, संधि हो गया, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इनसे क्वेश्चन पक्का आता है, ठीक है ना, तो इसको अच्छे से कर लेना और ईजी भी है, ज़्यादा मुश्किल नहीं है, थोड़ी अंडरस्टैंडिंग के टॉपिक है, आपको समझना है। अगर आपने कंसेप्ट समझ लिया ना फिर आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों क्वेश्चन करके देखने हैं इनसे रिलेटेड, फिर आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। तो विद्या रत्न में कौन सा समास होगा, विद्या रत्न का मतलब क्या होगा दोस्तों, विद्या रूपी रत्न। क्या होगा दोस्तों, विद्या रूपी रत्न। तो विद्या रत्न का मतलब विद्या रूपी रत्न, तो ऐसा किसमें होता है दोस्तों, बहुव्रीहि में तो नहीं होता। इसमें दोस्तों जो दोनों शब्द हैं दो वो प्रधान मतलब उनसे एक नया शब्द बनता है जो कि प्रधान होता है, ठीक है ना। जैसे दोस्तों नीला है अंबर जिसका, है ना, या फिर ऐसे बोल सकते हैं, आपने सुना होगा पीताम्बर बोलते हैं कृष्ण जी को, है ना, पीले हैं वस्त्र जिसके, तो कृष्ण जी को बोलते हैं, है ना। मतलब त्रिनेत्र, त्रि में तो तीन आ गया दोस्तों। अगर ऐसे कहेंगे तीन है नेत्र जिसके शिव जी, फिर ये बहुव्रीहि में आ जाएगा, अदरवाइज द्विगु में आएगा त्रिनेत्र, तीन नेत्रों का, है ना। तो इसमें दोस्तों विद्या रत्न है, जो विद्या रूपी रत्न, ये वाला दोस्तों हमारा किसका बनेगा, कर्मधारय का बनेगा। द्विगु में पहला जो अंक होता है, पहला जो पद होता है वो संख्यावाचक होता है, है ना। चौराहा हो गया जैसे, तो पहला चौ चौराहा यानी कि चार राहों का समूह, तो ये द्विगु में आता है। तत्पुरुष अभी आपको बताया था। तो विद्या रत्न का दोस्तों हमारा कर्मधारय हो जाएगा, ऑप्शन भी आपका सही उत्तर हो जाएगा। एक बार आप अगर आप वीडियो देखोगे तो आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आ जाएगा। फिलहाल दोस्तों मैं आपको मेन मेन यहाँ पे बता रहा हूँ। केशव अर्जुन, केशव अर्जुन किस समास भेद से जुड़ा है, तो केशव अर्जुन आपको बताना है दोस्तों। एक होता है भीम अर्जुन, भीम अर्जुन, तो भीम अर्जुन का मतलब होता है भीम और अर्जुन, भीम और अर्जुन। और केशव अर्जुन का मतलब भी क्या होता है, केशव और अर्जुन। तो केशव और अर्जुन दोनों शब्द यहाँ पे प्रधान है, केशव और अर्जुन। तो किससे बने, केशव के बीच में दोस्तों क्या जुड़ गया, और लग गया, केशव और अर्जुन कह लो, ये केशव तथा अर्जुन भी कह सकते हो। तो ऐसा दोस्तों द्वंद्व समास में होता है, ऑप्शन बी आपका सही उत्तर हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, शिरोमणि शब्द में कौन सी संधि है? दोस्तों अगर इसका संधि विच्छेद करोगे तो क्या बनेगा, शिरोमणि में शिर और यहाँ पे दोस्तों विसर्ग प्लस मणि, प्लस क्या बनेगा दोस्तों, मणि। तो आपको पता होगा दोस्तों जो ये जो यहाँ पे विसर्ग लगा है ये ओ में बदल जाएगा जब इसको जोड़ेंगे तो शिरोमणि बन जाएगा, तो यहाँ पे विसर्ग संधि हो जाएगा, ऑप्शन ए आपका सही उत्तर हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, मनोज समस्त पद का सही विग्रह, और मनोज का दोस्तों क्या होगा? दोस्तों एक बात आपको यहाँ पे याद रखनी है, जहाँ भी आपको ज लिखा हुआ मिल जाए, ज का मतलब होता है से उत्पन्न, ये से जन्म लेने वाला। जैसे इसके आगे अगर मैंने लगा दिया जलज, जल लगा दिया तो जलज यानी जल से उत्पन्न होने वाला। इसके आगे मैंने पंख लगा दिया, पंख का मतलब होता है कीचड़, तो पंकज यानी कि कीचड़ से जन्म लेने वाला, पंकज यानी कमल को बोलते हैं। जल से जन्म लेने वाला, जल से क्या बनता है, बादल बनता है, तो जलज बोलते हैं बादल को। इसी प्रकार दोस्तों एक होता है मनोज, मनोज कैसे बनता है, मन प्लस मनो ऐसे बनता है दोस्तों, मन है प्लस ज, तो यह भी दोस्तों विसर्ग का ओ बन जाता है, मनोज बन जाता है। तो मन से जन्म लेने वाला क्या हो जाएगा, मनोज हो जाएगा। और मन से जन्म लेने वाला कौन होता है, कामदेव होता है। मन से जन्म लेने वाला कौन होता है, कामदेव। तो कामदेव को बोला जाता है। तो यहाँ पे अगर समास की बात करेंगे बहुव्रीहि समास हो जाएगा, क्योंकि इससे एक अर्थ निकल रहा है और इसका समस्त जो, जो इसका विग्रह होगा इस पद का वो होगा मन से जन्म लेने वाला यानी कामदेव। तो ऑप्शन सी आपका सही उत्तर हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों क्वेश्चन नंबर एटीन, अन्यान्य शब्द में कौन सी संधि है? तो यहाँ पे बताना दोस्तों कौन सी संधि है अन्यान्य। दोस्तों अगर इसका हम संधि विच्छेद करेंगे तो अन्य प्लस अन्य, अन्य प्लस अन्य बनते हैं अन्यान्य। तो यहाँ पे भी दोस्तों य में अ आया है और अ यहाँ पे अ आया है, तो अ और ओ अ मिलकर दोस्तों बड़ा आ बनाते हैं, तभी यहाँ पे दोस्तों बड़ी आ की मात्रा लगी है, अन्यान्य बन जाएगा। तो अ प्लस अ बना अ, और ये कौन सी संधि में होता है दोस्तों, बड़े आ की मात्रा भी आपको बताया था दीर्घ संधि में होता है। तो दीर्घ संधि से दोस्तों क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इंपॉर्टेंट है। वैसे तो दोस्तों आपको सभी पता होने चाहिए, लेकिन ये भी दोस्तों इंपॉर्टेंट है। तो दीर्घ संधि दोस्तों यहाँ पे हो जाएगी, ऑप्शन बी आपका सही उत्तर हो जाएगा। उसके बाद question number nineteen, question number nineteen क्या है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य शुद्ध है, कौन सा वाक्य शुद्ध है?
उसने कपड़े डाल लिए हैं, उसने कपड़े डाल रखे हैं, या उसने कपड़े पहन लिए हैं, या इनमें से कोई नहीं। तो देखते ही दोस्तों आपको पता चल रहा होगा, है ना, उसने कपड़े पहन लिए हैं होगा, ना कि डाल लिए हैं या डाल रखे हैं, तो पहन लिए हैं होगा, ऑप्शन सी आपका सही उत्तर हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, इसमें बताना है दोस्तों कौन सा विकल्प आपका सही है। कौन सा विकल्प दोस्तों आपका यहाँ पे सही है। यह एक गहरी समस्या है, यह एक अगाध समस्या है, यह एक गंभीर समस्या है, यह एक सुगंभीर समस्या है। तो वो ये भी दोस्तों इजी है, यह एक गंभीर समस्या होती है, ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, ये है दोस्तों एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तीन बेर खाती थी वे तीन बेर खाती है, तीन बेर खाती थी वे तीन बेर खाती है। इसका मतलब दोस्तों इसमें जो वाक्य लिखा है, जो ये पंक्तियां इनमें अलंकार आपको बताना है। दोस्तों अगर आप ध्यान से देखो कि बेर यहाँ पे दो बार आया है, तीन बेर खाती थी वे तीन बेर खाती है। एक बेर का मतलब दोस्तों जो खाने वाला बेर है, और एक बेर का मतलब बार, यानी तीन बार खाती थी। तो बार और एक का मतलब बेर ही है जो खाने वाला फल है। तो एक ही शब्द दो बार आया है, लेकिन दोनों बार अर्थ अलग अलग है। ऐसा होता है दोस्तों यमक अलंकार में। तो ऑप्शन ए आपका सही उत्तर हो जाएगा। अलंकार की भी दोस्तों वीडियो डाली हुई है, अगर आपने नहीं देखी तो उसको देख लीजिए, आपको अलंकार बहुत ही अच्छे से समझ में आ जाएंगे। तो यमक अलंकार दोस्तों आपका यहाँ पे आंसर हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, मुदित महीपति मंदिर आए, ये भी दोस्तों वीडियो में मैंने करवाया हुआ है। मुदित महीपति मंदिर आए, इसमें अलंकार बताना है। तो म म यहाँ पे दोस्तों इसकी आवृत्ति हुई है म की। तो जब कोई भी एक वर्ण है उसका बार बार दोस्तों आवृत्ति होती है तो उसमें अनुप्रास अलंकार होता है, बहुत ही ईजी है। तो सी ऑप्शन आपका सही उत्तर हो जाएगा, मुदित महीपति मंदिर आए में अनुप्रास अलंकार हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, शुद्ध वर्तनी वाला शब्द आपको पहचानना है। अधिनियम के दोस्तों शुद्ध वर्तनी कौन सी है? तो बहुत ही ये भी दोस्तों ईजी है, आपको पता होगा अगर आपकी रीडिंग स्किल अच्छी है तो। अधिनियम का शुद्ध वर्तनी दोस्तों कौन सी होगी? दोनों बार दोस्तों यहाँ पे छोटी ई की मात्रा आती है, ध के ऊपर भी और न के ऊपर भी, अधिनियम होता है। तो ऑप्शन ए आपका सही उत्तर यहाँ पे हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों question number twenty four, question number twenty four है दोस्तों, ग वर्ण का उच्चारण स्थान आपको बताना है। ग वर्ण का उच्चारण स्थान क्या होगा दोस्तों? तालव्य, कंठ्या, दंत्या, मूर्धन्य। दोस्तों इसकी मैं भी आपको एक बहुत ही इंटरेस्टिंग ट्रिक बताने वाला हूं और आज के बाद आप कभी नहीं भूलोगे इन वर्णों का उच्चारण स्थान। दोस्तों आपको पता है क वर्ग होता है, ठीक है ना, च वर्ग होता है, त वर्ग होता है, ट होता है, त और प, कचट तप, कचट तप, पांच वर्ग होते हैं, क ख ग च छ झ वाला, ट ठ ढ न, त थ ध न, है ना, प फ ब भ वो वाला, पांच वर्ग होते हैं। तो इनकी दोस्तों एक ट्रिक होती है, ट्रिक का मतलब मैं आपको भी बताता हूँ कैसी ट्रिक है इनके उच्चारण स्थान की। देखो दोस्तों ट्रिक क्या है, के टी एम और डी ओ, यानी कि के टी एम आपको पता है बाइक का नाम है और डी ओ का मतलब दो, के टी एम दो। तो ये ट्रिक आपको याद रखनी है, तीन चार बार रिपीट करनी है, के टी एम दो, के टी एम दो, के टी एम दो। अब इसका मतलब क्या है दोस्तों के टी एम दो का? दोस्तों के से मतलब, के का होता है कंठ है, के का मतलब होगा कंठ है, ठीक है ना, तो यहाँ पे आ जाएगा कंठ है। टी का मतलब होता है दोस्तों तालव्य, टी का मतलब होता है तालव्य। एम, एम का मतलब होता है दोस्तों मूर्धन्य, एम का मतलब होता है मूर्धन्य। डी का मतलब होता है दोस्तों दंत्य, डी का मतलब हो जाएगा दंत्य। और ओ का मतलब होता है दोस्तों ओष्ठ है, या होष्ट है बोलो या ओष्ठ है, इसको बोल सकते हैं। अब यहाँ पे देखो दोस्तों क्या हुआ, ग वर्ण है ग, बस आपको ये पता होना चाहिए। वैसे तो क, क वर्ग के अंदर आता है क ख ग घ, तो क वर्ग के अंदर दोस्तों क्या आता है हमारा ग आता है। और क के लिए दोस्तों के, के यानी कि कंठ है, के टी एम दो, क के लिए के, च के लिए टी, टी ट के लिए म, एम, त के लिए डी और प के लिए ओ। तो क वर्ग के लिए जितने भी दोस्तों क वर्ग के अंदर वर्ण आएंगे, क ख ग है ना, घ अ, तो वहाँ पे दोस्तों क्या होगा, कंठ है, यहाँ पे इनका उच्चारण स्थान हो जाएगा। च छ झ वालों का दोस्तों तालव्य उच्चारण स्थान हो जाएगा। ट ठ ढ ण वालों का मूर्धन्य हो जाएगा। त थ ध ध न वालों का दंत्या हो जाएगा। और प फ भ व वालों के ओष्ठ्य यहाँ पे उच्चारण स्थान हो जाएगा। तो ये ट्रिक आपको याद रखनी है के टी एम दो। इससे दोस्तों किसी भी वर्ण का जो ये पांच वर्ग होते हैं इनमें कोई भी वर्ण आ जाए उसका उच्चारण स्थान आप आसानी से बता सकते हो। तो अब इसका बताओ दोस्तों क्या होगा, इसका हो जाएगा कंठ है, क्योंकि क वर्ग में ये आता है। ऑप्शन भी दोस्तों आपका सही उत्तर हो जाएगा। तो एक बार वीडियो भी देख लेना, उसमें भी दोस्तों मैंने आपको इसके बारे में बताया हुआ है, ठीक है ना। उसके बाद दोस्तों क्वेश्चन नंबर 25, 25 दोस्तों बहुत ईजी क्वेश्चन है। संज्ञा की विशेषता बताने वाले शब्दों को क्या कहा जाता है? तो बहुत ईजी क्वेश्चन है। संज्ञा की विशेषता बताने वाले शब्दों को विशेषण कहते हैं। और जिस शब्द की दोस्तों यहाँ पे देखो जो शब्द विशेषता बताते हैं वो क्या है दोस्तों, विशेषण। और जिसकी विशेषता बताई जा रही है वो होते हैं विशेष्य, ठीक है ना। और जो विशेषण की भी विशेषता बताते हैं, समझो संज्ञा की विशेषता, कोई शब्द है उसकी विशेषता बताई तो विशेषता बताने वाले शब्दों के विशेषण। अब वो चीज़ भी थी ना जिसकी विशेषण विशेषता बताई गई वो विशेषता हो जाएगी। एक होता है दोस्तों प्रविशेषण, क्या होता है प्रविशेषण, यानी अगर जिसकी विशेषता बताई गई है वो विशेषण है, यानी विशेषण की भी विशेषता बताने वाले को हम क्या बोलते हैं, प्रविशेषण बोलते हैं, भी आपको ध्यान में रखना है, ठीक है ना। तो संज्ञा की विशेषता बताने वाले विशेषण, ऑप्शन सी आपका सही उत्तर हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 26, आदरणीय शब्द में प्रयुक्त प्रत्यय आपको बताना है। आदरणीय शब्द में प्रत्यय कौन सा है दोस्तों? एक होता है उपसर्ग, एक होता है प्रत्यय। तो ये भी दोस्तों एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। उपसर्ग दोस्तों शब्द के आगे लगते हैं और प्रत्यय पीछे। तो आदरणीय में प्रत्यय कहीं ना कहीं यहाँ पे आसपास होगा। तो दोस्तों आदर तो आगे का शब्द है, आ भी आगे का शब्द है, इसका मतलब ये दो ऑप्शन तो ऐसे ही काट दो, या तो अनीय होगा या अनीय होगा। अब दोस्तों आप लोग सोचोगे आदर प्लस नीय आदरणीय बन जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं होता है। आदर प्लस अनीय होता है, आदर प्लस अनीय, या फिर आदर प्लस अकेला आपको नीय भी लिखा हुआ लिखा हुआ मिल सकता है, नीय मिले या फिर अनीय मिले। आदर प्लस अनीय या फिर आदर प्लस नीय दोस्तों आदरणीय बनता है, ना कि डायरेक्ट अनीय होता है, कुछ नहीं होता, ठीक है ना। तो आदर प्लस नीय होता है, या फिर नीय मिलेगा दोस्तों लिखा हुआ, या फिर अनीय मिलेगा। अगर नीय नहीं हुआ तो अनीय, और अनीय नहीं हुआ तो नीय, इन दोनों में से कोई एक होगा तो ये आपका दोस्तों सही उत्तर हो जाएगा इसमें प्रत्यय, ठीक है ना। तो आदरणीय में अनीय दोस्तों आपका प्रत्यय यहाँ पे हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 27, नमस्ते का सही संधि विच्छेद, ये भी दोस्तों इंपॉर्टेंट है। नमस्ते का सही संधि विच्छेद क्या होगा दोस्तों? नमस्ते का संधि विच्छेद क्या होगा? देखो इसका संधि विच्छेद होता है नम, पहला आएगा नमः प्लस आएगा दोस्तों ते।
जो दोस्तों ये विसर्ग है, जब इसको यहाँ पे संधि विच्छेद होगा तो स में बदल जाएगा, आधे स में बदल जाएगा तो नमस्ते बन जाएगा। तो बच्चों को पता होता है, लेकिन फिर भी जल्दबाजी में क्या ऑप्शन लगाते हैं, सी ऑप्शन लगा देते हैं, नमे प्लस सते, नमे प्लस ते, स्ते। लेकिन दोस्तों स्ते नहीं आएगा पहले ही, ये जब जो विसर्ग है इसका स बनता है तो नमे प्लस ते आएगा, ना कि नमे प्लस ते। तो पढ़े लिखे बच्चे भी कई बार इसको गलती कर देते हैं, तो आपको ध्यान रखना है। ऑप्शन डी आपका सही उत्तर हो जाएगा। तो उसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, प्रत्येक वर्ग का पहला और दूसरा वर्ण क्या होता है? पहला और दूसरा वर्ण क्या कहलाता है? देखो दोस्तों, प्रत्येक वर्ग का जो पहला और दूसरा वर्ण होता है उसे हम अघोष व्यंजन कहते हैं। तीसरा और जो चौथा वर्ण होता है उसको दोस्तों सघोष। जैसे एक यहाँ पे लिख के दिखाता हूँ मैं, क ख ग घ और ये अंगा। तो क और ख पहले दूसरे हैं, ये दोस्तों अघोष हैं। ग और घ ये तीसरे चौथे हैं, ये हमारे सघोष हैं। फिर ये पांचवा क्या है? पांचवे के दोस्तों हम सिंपली पंचमाक्षर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? पंचमाक्षर, पंचमाक्षर, ठीक है ना, पंचमाक्षर बोलते हैं। कोई भी हो, जैसे च छ हो गया, च और छ पहले दूसरे तो अघोष हो जाएंगे, फिर दोस्तों ज और झ हो गए सघोष, और इया दोस्तों हमारा हो जाएगा सघोष। तो पहले और दूसरे किसी भी वर्ग के पहले दूसरे को अघोष बोलेंगे, तीसरे चौथे को सघोष, पांचवें को बोलेंगे दोस्तों यहाँ पे पांचवें को हम बोलते हैं पंचमाक्षर। तो इसमें पहला दूसरा पूछा है तो अघोष आपका यहाँ सही उत्तर हो जाएगा। इसके अलावा दोस्तों द्वित्व व्यंजन क्या होते हैं भी आपको पता होना चाहिए। जैसे दोस्तों आप क्या लिखते हो, कच्चा लिखते हो, तो क आधा च और पूरा च कच्चा। आपने लिखा पक्का, तो प आधा क और पूरा का पक्का। तो द्वित्व का मतलब, द्वि का मतलब दो। जब दोस्तों एक एक ही जैसा वर्ण एक साथ दो बार आए तो एक बार तो वो आधा आता है, अर्धा आता है, एक बार पूर्ण आता है, पूरा आता है। तो इसी दोस्तों हम द्वित्व व्यंजन कहते हैं। जैसे च और च आधा आया और एक पूरा आया, ये क और क आधा और पूरा दोनों है ना, आधा और पूरा दो बार आया ना, तो इसी द्वित्व व्यंजन कहा जाता है, द्वित्व व्यंजन। संयुक्त व्यंजन क्या होता है दोस्तों? संयुक्त का मतलब कि जिसमें जैसे दोस्तों क्ष है, संयुक्त का मतलब एक से ज़्यादा व्यंजनों से मिलकर बना हुआ। क्ष दोस्तों किससे मिलकर बना होता है? एक तो क से और एक श से, क और श से मिलकर बना होता है तो एक श होता है। तो क और श दो व्यंजन है, इन दोनों से मिलकर दोस्तों व्यंजन बनेगा, उसको संयुक्त व्यंजन कहेंगे। ऐसे ही दोस्तों एक होता है त्र। त्र दोस्तों किससे बनता है? त प्लस र से बनता है त्र। तो ये भी संयुक्त है यहाँ पे व्यंजन, आपको पता होना चाहिए। एक सबसे इंपॉर्टेंट है दोस्तों ज्ञ, इसको ज्ञ बोलते हैं, लेकिन इसका जो संधि विच्छेद है दोस्तों वो आपको पता होना चाहिए। संधि विच्छेद मतलब कि इसका किसको, जैसे किस दो वर्णों के योग के रूप में इसको लिखा जाता है, आपको पता होना चाहिए। इससे क्वेश्चन बन जाता है, क्योंकि ज़्यादातर बच्चे ज्ञ बोलते हैं तो ग प्लस ये लिखते हैं, जो कि दोस्तों बिल्कुल गलत है। इसका जो विच्छेद है दोस्तों वो क्या होगा, ज, ये आपको याद रखना, ज प्लस इया ये होता है दोस्तों, इसको ज बोला जाता है, ठीक है ना, ज बोला जाता है। वैसे तो हम विज्ञान हो गया है ना, ज्ञानी हो गया, ज्ञ बोलते हैं, लेकिन इसका जो विच्छेद है वो कुछ इस प्रकार होता है, ये थोड़ा आपको याद रखना है, ठीक है ना। एक होता है दोस्तों श्र, श्र आपने पता होगा, श प्लस र से बनता है दोस्तों श्र, श्रमिक वाला श्र, ये भी दोस्तों संयुक्त अक्षर है, संयुक्त व्यंजन है। तो चार आपको याद रखने, क्ष, त्र, ज्ञ और दोस्तों श्र, ये हमारे दोस्तों चार क्या हैं, संयुक्त व्यंजन है। तो अघोष, सघोष, द्वित्व सभी आपको पता चल गए, ऑप्शन ए इसका सही उत्तर था। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 29, रघुपति राघव राजा राम, बहुत ही ईजी है। इसमें दोस्तों आपको बताना है अलंकार, तो र र र की यहाँ पे आवृत्ति हुई है तो अनुप्रास अलंकार यहाँ पे हो जाएगा, ऑप्शन डी आपका सही उत्तर हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों क्वेश्चन नंबर थर्टी, राम को, राम की की आएगा यहाँ पे, राम की गायें बहुत काली है, तो वाक्य में बहुत क्या है, बहुत आपको बताना है। राम की गायें बहुत काली है, राम, राम क्या है दोस्तों यहाँ पे, राम की बात हो रही है, राम क्या है दोस्तों यहाँ पे संज्ञा हो जाएगा, कि यहाँ पे दोस्तों क्या है कारक लगा है, गायें ये भी दोस्तों क्या है संज्ञा नाउन है, बहुत काली है। अब दोस्तों काली है ये दोस्तों विशेषण है, काली है ये क्या है विशेषण है, लेकिन बहुत काली है, काली में भी कैसी बहुत काली है, तो विशेषण की भी विशेषता यहाँ पे बताई जा रही है, विशेषण की भी दोस्तों यहाँ पे विशेषता बताई जा रही है। और अभी मैंने आपको बताया था जो शब्द विशेषण की भी विशेषता बताते हैं उसको प्रविशेषण कहते हैं। तो काली यहाँ पे विशेषण हो जाएगा, ठीक है ना, गाय यहाँ पे विशेषता हो जाएगा क्योंकि इसकी विशेषता बताई जा रही है, ठीक है ना, कि गाय क्या है यहाँ पे काली है, और बहुत काली में भी कैसी बहुत, ये हमारा प्रविशेषण हो जाएगा, तो ऑप्शन डी आपका सही उत्तर हो जाएगा। तो ये भी आपको पता होने चाहिए। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, कठिन काव्य का प्रेत, बहुत इंपॉर्टेंट, कठिन काव्य का प्रेत किसे कहा जाता है? मतीराम, केशवदास, सूरदास या फिर चिंतामणि। दोस्तों कठिन काव्य का प्रेत कहा जाता है केशवदास को। केशवदास दोस्तों एक अलंकारवादी संप्रदाय के थे। अब इसमें क्या था दोस्तों, जब ये रचना लिखते थे तो अलंकारों का ना बहुत ही ज़्यादा प्रयोग करते थे, तो अलंकारों का इतना ज़्यादा प्रयोग करते थे कि इनकी रचनाएं मतलब समझ में नहीं आती थी किसी को, बहुत ही इनकी रचनाएं क्या होगी क्लिष्ट हो गई, यानी कि समझ में ही नहीं आती थी किसी के, ठीक है ना। तो केशवदास को दोस्तों कठिन काव्य का प्रेत कहा जाता है, यानी कि कठिन काव्य, यानी इसकी काव्य वो इतने ज़्यादा अलंकारों का यूज़ कर लेते थे कि वो कठिन बन जाती थी, ठीक है। और ये किसने कहा था इनको कठिन काव्य का प्रेत, इसका एक नाम याद रखना आपको, रामचंद्र शुक्ल, ठीक है ना। रामचंद्र शुक्ल नाम का एक व्यक्ति थे, उन्होंने इनको कहा था कि कठिन काव्य का प्रेत, किसको, केशव जी को, ठीक है ना। तो ये भी आपको याद रखना है। और इनकी एक रचना की बात करते हैं दोस्तों केशवदास की, कवि प्रिया होगी, है ना, कवि प्रिया और रसिका प्रिया, ये दो रचनाएं हैं, आपको पता होनी चाहिए, ठीक है ना। कवि प्रिय और रसिका प्रिय, ठीक है ना, ये इनकी दो रचनाएं भी आपको पता होनी चाहिए केशवदास की। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, निम्न में से कौन सी रचना जयशंकर प्रसाद की नहीं है? जयशंकर प्रसाद की रचना कौन सी नहीं है आपको बताना है दोस्तों। कामायनी, चंद्रगुप्त और लहर, ये तीनों जयशंकर प्रसाद की रचनाएं हैं, लेकिन हुंकार है दोस्तों ये जयशंकर प्रसाद की रचना नहीं है, तो फिर ये किसकी रचना है दोस्तों? हुंकार है जो रामधारी सिंह दिनकर, इसका हमने दोस्तों वीडियो डाली हुई है, ठीक है ना। रामधारी सिंह दिनकर, रामधारी सिंह दिनकर है जो, उनकी दोस्तों ये रचना है, तो आपको पता होना चाहिए। कामायनी, चंद्रगुप्त, लहर ये जयशंकर प्रसाद की है, लेकिन हुंकार दोस्तों रामधारी सिंह दिनकर की रचना है, ठीक है ना। सभी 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 के सभी वीडियो दोस्तों आपको एक प्लेलिस्ट में मिल जाएगी, ठीक है ना। वो प्लेलिस्ट आप देख लेना, उसमें आपको सभी टॉपिक की वीडियो मिल जाएगी। तो रामधारी सिंह रामधारी सिंह दिनकर ने हुंकार लिखी, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा, जयशंकर प्रसाद की रचना नहीं है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, सात रस का स्थायी भाव है। सात रस का स्थायी भाव क्या होता है दोस्तों? वत्सल, निर्वेद, वात्सल्य या फिर संयोग। दोस्तों सात रस का यहाँ पे आपको बताना है सात रस का स्थायी भाव। तो सात रस का स्थायी भाव होता है दोस्तों निर्वेद। निर्वेद भी लिखा हुआ मिल सकता है या आपको दोस्तों शम भी लिखा हुआ मिल सकता है और कभी-कभी दोस्तों वीतराग या वैराग्य भी मिल सकता है। तो निर्वेद आपका यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा। श्रृंगार रस का दोस्तों रति होता है, हास्य हास, रुद्र का क्रोध, करुण का शोक है ना, वीर का उत्साह, अद्भुत का विस्मय है ना, एक विविध उसका होता है जुग, आप बोल सकते हो जुगुप्सा या फिर घृणा, भयानक का भय और साथ का दोस्तों निर्वेद हो जाएगा। तो ये भी आपको पता होनी चाहिए, इससे भी क्वेश्चन पूछा जाता है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, ये भी दोस्तों एनसीईआरटी से है। अकबरी लोटा कहानी के लेखक कौन है? अकबरी लोटा कहानी के लेखक निर्मल वर्मा, महादेवी वर्मा, रामचंद्र तिवारी या अन्नपूर्णानंद वर्मा। अकबरी लोटा के आपको बताना है लेखक कौन है। दोस्तों अकबरी लोटा के जो लेखक है वो आपको पता होना चाहिए अन्नपूर्णानंद वर्मा है। कौन है? अन्नपूर्णानंद वर्मा। और आपके एनसीईआरटी में बात करें, रामचंद्र तिवारी जी ने लिखा है पानी की कहानी, एक चैप्टर होगा वो लिखा है। निर्मल वर्मा ने दोस्तों बाज और सांप एक चैप्टर वो लिखा है। तो अकबरी लोटा दोस्तों कहीं पूछा जाता है, अन्नपूर्णानंद वर्मा इसका सही उत्तर हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव बहुत ही इंपॉर्टेंट और दोस्तों आज का अंतिम प्रश्न, अभी ना होगा मेरा अंत, अभी अभी ही तो आया है मेरे वन में मृदुल वसंत। तो बहुत ही अच्छी पंक्तियां हैं और इस पंक्ति के रचनाकार कौन है वो आपको बताने हैं। सुमित्रा नंदन पंत, जयशंकर प्रसाद, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला और कामता प्रसाद गुरु। जो भी दोस्तों इनके रचनाकार है वो बहुत ही प्रसिद्ध है, तो आपको पता होना चाहिए किसकी पंक्तियां हैं, ठीक है ना। इसका कमेंट में दोस्तों आपको आंसर बताना है। साथ ही आपको बताना है थर्टी फाइव में से दोस्तों आपके कितने क्वेश्चन सही गए हैं, ठीक है, ईमानदारी से आपको बताना है, ठीक है ना। तो थर्टी प्लस क्वेश्चन अगर आपके सही है तो बहुत ही अच्छा है, अगर अदरवाइज दोस्तों आपको बहुत ही ज़्यादा मेहनत करने की जरूरत है और दोस्तों आप मेहनत करते रहो, ठीक है ना। एग्जाम दोस्तों आपको क्लियर करना है, किसी भी हालत में क्रैक करना है। तो मिलते हैं दोस्तों आपको नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो से दोस्तों थोड़ी सी भी आपको हेल्प मिली हो, अगर वीडियो से कुछ सीखने को मिला हो तो लाइक जरूर कीजिएगा, कमेंट करके बताना वीडियो कैसी लगी और साथ ही दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिएगा। दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी जरूर प्रेस कर देना, ताकि जब भी मैं आपके लिए कोई नई इंपॉर्टेंट वीडियो लेकर आऊँ उसकी नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच जाए। और दोस्तों हमारे जो टेलीग्राम व्हाट्सएप ग्रुप और जो टेलीग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है तो आप उसको भी ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ पर भी दोस्तों आपको अपडेट मिलती रहती है। या आपको कोई डाउट हो तो आप मुझसे पूछ सकते हो। तो ठीक है दोस्तों, मिलते हैं एक और नई वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।